जोहार संगी साथी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bound to education में। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज का ये वीडियो उन तमाम जेएसएससी के परीक्षार्थियों के लिए इम्पोर्टेंट होने वाला है जो कि जेएसएससी के विभिन्न प्रकार के परीक्षाओं में रीजनल लैंग्वेज के रूप में या फिर लोकल लैंग्वेज के रूप में पंचपरगनिया को चूज़ किया है। आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसीलिए आज की इस वीडियो को शुरू से अंत तक अवश्य ही देखिएगा। आज की इस वीडियो में बात करेंगे आपके सीजीएल एग्जाम होने में लगभग एक महीने का समय है। इस एक महीने के समय में आपको किस प्रकार से पढ़ना है कि सारा जो SYLLABUS है वो कवर हो जाएगा। इसके लिए आपको ये जानना जरूरी है कि किस भाग से कितना प्रश्न आता है। तो हम लोग बात करेंगे कि किस भाग से आपके कितने प्रश्न रहेंगे, आखिरी समय में कौन से ऐसे किताबें हैं जो कि आपको पढ़ने ही चाहिए। और एक महीना तो दूर की बात है, अगर दस दिन भी आप आपका ईमानदारी से दे देते हैं या फिर दस दिन भी आप ईमानदारी से पढ़ाई कर लेते हैं तो पंचपरगनिया में जो हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, हंड्रेड क्वेश्चन में नाइन्टी फाइव प्लस करेक्ट करने से कोई भी आपको नहीं रोक सकता है, या फिर हंड्रेड में हंड्रेड भी आप करेक्ट करेंगे। पंचपरगनिया इतना आसान लैंग्वेज है कि अगर आप दस दिन जीरो लेवल से स्टार्ट करते हैं, दस दिन पढ़ते हैं तो आप पूरा SYLLABUS को कवर कर देंगे और नाइन्टी फाइव प्लस आपका जो मार्क्स है वो आएगा ही आएगा। चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में सबसे पहले जानते हैं कौन सी किताबें हैं जो कि आपको SYLLABUS कवर करने के लिए पढ़ने की आवश्यकता है। आपके SYLLABUS में सबसे पहला जो भाग दिया गया है व्याकरण का भाग दिया गया है, जिसमें आपको तीन किताबें मस्ट पढ़ना है जिससे क्वेश्चन बनता है। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आता है आदर्श पंचपरगनिया व्याकरण जो कि लिखा गया है डॉक्टर करमचंद आहिर जी के द्वारा। उसके बाद पंचपरगनिया भाषा व्याकरण से आता है जो कि लिखा गया है परमानंद महतो जी के द्वारा। और सबसे कम प्रश्न आते हैं पंचपरगनिया व्याकरण जो कि लिखा गया है डॉक्टर चंद्रमोहन महतो जी के द्वारा। तो ये तीन किताब मस्ट है, तीनों ही किताब से कुछ ना कुछ प्रश्न रहेंगे, इसीलिए व्याकरण के लिए ये तीनों ही किताब पढ़ना बहुत ही अधिक आवश्यक है। लोकगीत और शिष्ट गीत के लिए जो कि आपका खंड खो में दिया गया है उसके लिए टोटल चार किताब पढ़ना है। यहाँ पे तीन किताब दिया गया है, एक किताब छूट गया है। तो देखिए, पहला किताब आपको पढ़ना है पंचपरगनिया लोकगीत जो कि परमानंद महतो जी के द्वारा लिखा गया है। दूसरा आपको पढ़ना है बामरा जो कि पंचपरगनिया कविता का संग्रह है जो कि दीनबंधु महतो जी के द्वारा संकलित किया गया है। उसके बाद आपको पढ़ना है रावण बोध जो कि लिखा गया है डॉक्टर चंद्रमोहन महतो जी के द्वारा। इसके अलावा और एक किताब जो कि आपका SYLLABUS में दिया गया है जीवन पोथेक फूल, उस किताब को भी पढ़ना है जो कि संकलित किया गया है परमानंद महतो जी के द्वारा। वो किताब छूट गया है जीवन पोथेक फूल, उस किताब को भी आपको पढ़ना है। टोटल आपको लोकगीत और शिष्ट गीत में चार किताबों को पढ़ने होंगे, ठीक है। लोक कथा के लिए दोस्तों एक ही किताब आपको पढ़ना होगा, पंचपरगनिया लोक कथा जो कि लिखा गया है परमानंद महतो जी के द्वारा। और एक उपन्यास आपका दिया गया है, SYLLABUS में गलती से उसको नाटक लिख दिया है, तो इस उपन्यास को पढ़ना होगा इंजोत जो कि पंचपरगनिया उपन्यास है, लिखा गया है श्री राजकिशोर सिंह जी के द्वारा, जिनको बुंडवार भी कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद शिष्ट कहानी में एक किताब आपका पढ़ना है जोदी ऐसन हो तो खोले का हो तो। ये तीन किताब आपको पढ़ने हैं लोकगीत, उपन्यास और शिष्ट कहानी में।
उसके बाद पंचपरगनिया साहित्यकार का एक किताब आपको पढ़ना होगा, आधुनिक पंचपरगनिया साहित्यकार और कलाकार, जो कि लिखा गया है पराग किशोर सिंह जी के द्वारा। इतने किताबों को पढ़ना होगा, मेरे ख्याल से 10 या फिर 11 किताब हैं, और इतने किताब अगर आप पढ़ते हैं तो आपका पूरा जो है सिलेबस कवर हो जाएगा, इससे बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा, ठीक है। अभी चलिए बात करते हैं कि आपके किस खंड से या फिर किस भाग से कितने प्रश्न रहने वाले हैं। देखिए दोस्तों, ये पंचपरगनिया का आपका सिलेबस है, ठीक है। इसमें जो व्याकरण का पोर्शन है, व्याकरण से आपके क्वेश्चंस रहते हैं 25, ठीक है। व्याकरण से आपके क्वेश्चंस रहेंगे 25, लगभग लगभग 25 से एक दो ज़्यादा भी हो सकता है, कोई काउंट करके नहीं आता है, लेकिन लगभग लगभग 25 क्वेश्चंस जो है आपका खंड को जो व्याकरण का भाग है उससे रहेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों पद्य साहित्य का भाग है जो जिसमें आपको लोकगीत पढ़ना है और शिष्ट गीत और कविताएं पढ़ने हैं। यहाँ से कितने प्रश्न आते हैं उसको बता देता हूँ। देखिए जो खंड खो है इसमें आपके टोटल जो प्रश्न आएंगे 25 प्रश्न आएंगे, टोटल 25 प्रश्न आएंगे, जिसमें लोकगीत का जो पोर्शन है, लोकगीत से ये जो टॉपिक दिए गए हैं, 10 टॉपिक दिए गए हैं, इन लोकगीत के टॉपिक से आपका टोटल जो प्रश्न बनेगा वो 15 प्रश्न बनेगा, ठीक है। पद्य साहित्य से टोटल 25 प्रश्न आएंगे, जिसमें लोकगीत का जो भाग है उसमें से 15 क्वेश्चन और शिष्ट गीत का जो भाग है इससे 10 क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, ठीक है। किस प्रकार पढ़ना है, क्या पढ़ना है, उन सभी चीज़ों को मैंने पहले ही बता चुका है। दोस्तों लोकगीत का बेहतरीन ढंग से अभी पेड क्लास में क्लासेस चल रहे हैं, इतने बेहतरीन ढंग से मैं वहाँ पे आप सभी को पढ़ा दिया हूँ कि जो भी पेड क्लास के स्टूडेंट हैं उनसे आप पूछ लीजिएगा कि लोकगीत जो समझने में आपको प्रॉब्लम होता है या फिर शिष्ट गीत या फिर कविताएं जो कि पंचपरगनिया के थोड़ा सा हार्ड पोर्शन माना जाता है, उन सभी को इतना बेहतरीन ढंग से मैंने पढ़ा दिया है कि जो भी पेड क्लास के स्टूडेंट है उनको एक परसेंट भी दिक्कत नहीं होने वाला है। पेड क्लास से संबंधित सारा डिटेल मैं वीडियो के अंत तक दे दूंगा, इसीलिए वीडियो के अंत तक बने रहें, ठीक है। उसके बाद जो हमारा खंड खो है इसमें लोक कथा का जो भाग है इसमें से आपका 25 क्वेश्चंस रहने वाला है, ठीक है। लोक कथा का जो भाग है इसमें आपका सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रहता है 25 क्वेश्चन। उसके बाद सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रहता है आपका व्याकरण में 25 क्वेश्चन, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका अन्य दिया गया जैसे कि नाटक, ये उपन्यास है, ठीक है, उपन्यास जो दिया गया है इंजोत उपन्यास, उसके बाद शिष्ट कोहनी जो दिया गया है और उसके बाद साहित्यकार, ये सारे चीज़ों को मिलाकर के आपके 25 क्वेश्चंस बनते हैं। इस प्रकार टोटल जो आपका पेपर बनेगा 100 क्वेश्चंस का बनेगा, ठीक है। अब अगर आप जीरो लेवल से भी स्टार्ट करते हैं और 10 दिन भी अच्छी प्रकार से आप पढ़ते हैं तो पूरा सिलेबस जो है कंप्लीट हो जाएगा। ये जो पोर्शन है खंड गो, ठीक है, खंड गो जो पोर्शन है ये केवल एक दिन का आपका कोर्स है, ठीक है। अगर आप ध्यानपूर्वक पढ़ते हैं तो एक दिन में सारी चीज़ों को आप कंप्लीट कर जाएंगे, ठीक है। अधिक से अधिक दो दिन आपका समय लगेगा इस पोर्शन में, खंड गो में, ठीक है। ये जो कहानी है इस कहानी में कुछ भी नहीं है, इस कहानी को केवल आप रीडिंग भी करते हैं तो भी आपका हो जाएगा, ठीक है। छोटा-छोटा कहानी है, सारे जो ये लोक कथाएँ दिए गए हैं ये सभी लोक कथाएँ एकदम हलवा जैसा है, एकदम आसान है, ठीक है। और पेड क्लास में इसके सारे जो सारे वीडियो लेक्चर्स भी प्रोवाइड करवा दिए गए हैं, इन सभी को आप एक दिन में पढ़ सकते हैं, ठीक है। इंजोत उपन्यास थोड़ा सा बड़ा है जिसमें आपको समय लग सकता है, ठीक है। इस इंजोत उपन्यास को पढ़ने में आपको समय लग सकता है, लगभग तीन घंटे का आपको समय लगेगा इंजोत उपन्यास पढ़ने में। और प्रैक्टिस करने के लिए लगभग समझ करके चलिए दो घंटा अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपके लिए काफ़ी है, ठीक है। और उसके बाद जोदी ऐसो होतो खोले कहा तो इसमें भी ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है, जिसमें पांच आपके शिष्ट कहानी दिए गए हैं। पांच कहानी में चार कहानी तो एकदम छोटे-छोटे हैं, उसके बाद एक कहानी जो कि जोदी ऐसो होतो खोले कहा तो यही कहानी है, वो थोड़ा सा बड़ा है, उसमें आपको पढ़ने में थोड़ा सा समय लग सकता है, ठीक है। उसके बाद साहित्यकार, ये सभी तो एकदम छोटे-छोटे चैप्टर हैं, इसको आप दो घंटा अगर समय देते हैं तो आराम से आपका कंप्लीट हो जाएगा। इस प्रकार दोस्तों अगर आप पूरा दिन लगा देते हैं तो पूरा दिन में आपका खंड गो जो है ये कंप्लीट हो जाएगा, या फिर आप दो दिनों में इसे आराम से कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर panchpargania के साथ साथ अगर आप दूसरा सब्जेक्ट भी पढ़ते हैं तो लगभग पाँच दिन का समय लगेगा, ठीक है। एक दिन में आप इंजोत उपन्यास कर लीजिएगा, एक दिन में आप जोदी ऐसो तो खोले का हो तो ये कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद एक दिन में आपको ये कर लेना है, उसके बाद एक दिन आप इसमें लगा सकते हैं, तो चार पाँच दिन आपका लगेगा अलग अगर आप सब्जेक्ट के साथ पढ़ते हैं। और अगर आप panchpargania सब्जेक्ट पे ही एक दिन फोकस करते हैं तो एक दिन में भी आप इसे आराम से कंप्लीट कर जाइएगा, ठीक है। उसके बाद जब तक जहाँ तक आपका प्रॉब्लम आएगा वो खंड खो में आपका प्रॉब्लम आने वाला है। व्याकरण में भी आपका प्रॉब्लम नहीं आने वाला है। व्याकरण भी अगर आप केवल एक दिन पढ़ते हैं व्याकरण तो भी आपका आराम से कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। पद्य साहित्य में सबसे ज़्यादा आपका प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जीवन पोथेक फूल जो कि परमानंद महतो जी के द्वारा लिखा गया है, परमानंद महतो जी के द्वारा संकलित किया गया है, इसी में आपका सारी चीज़ आ जाते हैं। सावन मास, झगड़ा, जीवन पोथेक फूल, जीवन पोथेक फूल, राजकिशोर सिंह और परमानंद महतो, उसके बाद महुआ रस, ये सभी जो टॉपिक्स है वो एक ही किताब के अंदर आते हैं, जीवन पोथेक फूल के अंदर, जो कि परमानंद महतो जी के द्वारा संकलित पुस्तक है, ठीक है। इसको पढ़ने में आपको समय लग सकता है दो दिन का, क्योंकि सत्तर टोटल आपको यहाँ पे गीत और कविताओं का संकलन किया गया है। सत्तर गीत और कविताओं को आपको पढ़ना होगा, हालांकि छोटे-छोटे हैं तो यहाँ पे दो दिन का समय आपको लग सकता है, ठीक है। उसके बाद रावण बोध में आपको एक दिन का समय लग सकता है। और बामरा ये भी थोड़ा सा बहुत ही बड़ा आपको यहाँ पे किताब है, बहुत सारे यहाँ पे भी श्लोक हैं, बहुत सारे यहाँ पे गीत और कविताएं दिए गए हैं, कविता संग्रह है, बहुत सारे इसमें कविताएं देखने को मिलेगा। इसको पढ़ने में भी आपको दो दिन का समय लगेगा, ठीक है। उसके बाद ये जो लोकगीत है ये पोर्शन भी ज़्यादा हार्ड नहीं है, इसको पढ़ने में आपको एक से दो दिन लगेगा। इस प्रकार अगर आप दस दिन भी बढ़िया से तैयारी करते हैं तो आपका जो पंचपरगनिया का SYLLABUS है वो आराम से हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। इसमें आपको थोड़ा सा भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। जो भी प्रॉब्लम होने वाला है गीत और कविताओं में होने वाला है, और गीत और कविताओं का बहुत ही बेहतरीन ढंग से हमारा जो पेड क्लास है उसमें तैयारी चल रहा है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन ढंग से पढ़ाया गया है। साथ में दोस्तों वहाँ पे आपको मॉक टेस्ट भी दिया गया है कि किस प्रकार के क्वेश्चंस गीत और कविता से आएंगे, ठीक है। मॉक टेस्ट भी वहाँ पर करवा दिए गए हैं और कुछ कुछ अभी बाकी है, उन सभी को आगे मैं पढ़ाते हुए चलूँगा, ठीक है। जो हमारा पेड क्लास है उसमें 95% जो SYLLABUS है वो कवर हो चुका है, 5% बाकी है जो कि सितंबर के मेरे ख्याल से 20-25 तारीख तक वो चीज़ कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो 95% SYLLABUS कंप्लीट हो चुका है, सारा वीडियो लेक्चर अवेलेबल है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं पेड क्लास तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, पेड क्लास ज्वाइन करने के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं हमको Telegram पे, at the rate bound to education आपको दिख रहा होगा, ये Telegram लिंक है जहां पर जाकर के Telegram में सर्च कीजिएगा और वहां से आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर WhatsApp नंबर है, WhatsApp में भी आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं 6201859195। ये WhatsApp नंबर और Telegram contact दिया गया है, इसमें आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में भी कॉन्टैक्ट डिटेल डाल दूंगा, ठीक है। फीस बहुत ही मिनिमम है, इतना मिनिमम फीस में आपको सारा तैयारी करवाया जा रहा है और मैं आपको गारंटी देता हूं कि 100 में आपको 95 प्लस आने में कोई भी नहीं रोक सकता है अगर आप अच्छी तरीके से पढ़ते हैं। panchpargania बहुत ही आसान लैंग्वेज है, 100 में 100 भी ला सकते हैं, ठीक है। बहुत ही बेहतरीन ढंग से क्लासेस करवाए गए हैं, 95 प्लस 95% जो क्लास है वो कंप्लीट हो चुका है। सारा वीडियोज़ लेक्चर और मॉक टेस्ट अवेलेबल है, आप कभी भी जितना बार चाहें आप देख सकते हैं। एक बार में आपको समझ में नहीं आता है, दूसरा बार देखिए, तीसरा बार देखिए, जितना बार चाहे आप देख सकते हैं। फीस बहुत ही मिनिमम है, इतने कम फीस में आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो अगर आपको ज्वाइन करना है तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। अपना तैयारी जो है अच्छे प्रकार से करते रहें, समय बहुत कम है और ये जो रीजनल लैंग्वेज होता है या फिर जो लोकल लैंग्वेज दिया गया है ये बहुत ही एक प्रकार से आपका क्वालिफाइंग एक जो आपका मेरिट बनेगा वो चीज़ में बहुत ही सहायता करेगा, क्योंकि इस बार जो रीजनल लैंग्वेज है वो केवल क्वालिफाइंग नहीं है बल्कि मेरिट में भी इसका नंबर जुड़ाएगा, ठीक है। तो ये एक प्लस पॉइंट है जो आपको मिला हुआ है, अधिक से अधिक इसमें मार्क्स ला सकते हैं, 95 प्लस तो आपका आराम से आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में हम लोग फिर मिलते हैं। आज के इस वीडियो को अभी तक अगर आपने लाइक नहीं किया है तो इसे ज़रूर लाइक कर दे, चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर दे। आज के इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।